आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। सेशंस और बिल्स ऑफ state legislature को देखेंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सेशंस जैसा लोकसभा में था वैसा ही इसमें है, कट कॉपी पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। देखिए लोकसभा में क्या होता था, मैं कंपेयर करके चल रहा हूं ताकि आपका रिवीजन भी हो जाए। वहां पे प्रेसिडेंट जो है वो समॉन करता था, सेशन को बुलाता था जैसे इलेक्शन होते थे। यहां पे governor बुलाएगा, खत्म, है ना, कोई दिक्कत ही नहीं है। governor क्योंकि हेड ऑफ द स्टेट होता है तो यहां पे governor बुलाएगा। गैप जो है, मैक्सिमम गैप कितना होना चाहिए, छह महीने से ज्यादा नहीं, यानी कि साल में एक बार तो विधानसभा को मिलना ही है। एडजॉर्नमेंट, सस्पेंशन ऑफ वर्क, कब सस्पेंड सस्पेंड किया जा सकता है, एक घंटे के लिए भी, दिन के लिए भी, हफ्तों के लिए भी किया जा सकता है। एडजॉर्नमेंट sine die का मतलब है terminating the sitting of the state legislature for an indefinite period, मतलब इनडेफिनेट पीरियड के लिए legislature को सस्पेंड कर दिया गया। prorogation की बात करें तो ये presiding officer के पास होती है, जो Speaker या Chairman होता है, ठीक है। उसके बाद dissolution की बात करें, कब डिसॉल्व होती है। देखिए जाहिर सी बात है, जब उसका पांच साल पूरा हो जाएगा तो legislative council या legislative assembly, legislative council नहीं, legislative assembly डिसॉल्व हो जाएगी। लेकिन legislative council, विधान परिषद एक परमानेंट बॉडी है, ठीक है, तो वो कभी डिसॉल्व नहीं होगी, है ना। लेकिन legislative assembly डिसॉल्व हो जाएगी पांच साल या उससे पहले, जब तक सरकार के पास मेजोरिटी है, ठीक है। तो अगर legislative assembly डिसॉल्व हो गई तब क्या होगा, जो बिल्स हैं, जो बिल पड़े हुए हैं पेंडिंग, उनका क्या होगा। एक चीज याद रखिए बिल के बारे में, ये मैंने आपको, और जो इधर लोकसभा राज्यसभा के साथ था वही यहां पे है, कट कॉपी पेस्ट करिए सब। अगर मान लीजिए किसी भी बिल को एक House ने देख लिया, ठीक है, और वो पास नहीं हो पा रहा, तो वो लैप्स नहीं होगा, लैप्स हो जाएगा, सॉरी। अगर House ने नहीं देखा है, ठीक है, House ने नहीं देखा है या प्रेसिडेंट के लिए पेंडिंग है, प्रेसिडेंट ने नहीं देखा है, तो वो लैप्स नहीं होगा। ये चीज आप समझे भाई, किसी भी चीज को समझने के लिए आपको उसको पढ़ना जरूरी है। तो अगर आपने उसको पढ़ा ही नहीं, बिना पढ़े आप किसी चीज को नकार कैसे सकते हैं, सिंपल सा लॉजिक है। तो अगर यहां पे बिल को पढ़ा ही नहीं किया है, यहां पे बिल इंट्रोड्यूस ही नहीं हुआ है, तो वो लैप्स नहीं होता। और अगर इंट्रोड्यूस हो गया है, एक House में पेंडिंग है, तो लैप्स हो जाएगा। जैसे पहला पॉइंट क्या है, अगर मान लीजिए असेंबली में ला-, अ, अ, कोई बिल जो है वो पेंडिंग है, ठीक है, ओरिजिनेट या फिर ट्रांसमिट हो चुका है काउंसिल द्वारा, तो लैप्स हो जाएगा वो, ठीक है। अगर मान लीजिए कि बिल असेंबली द्वारा, विधानसभा द्वारा पास हो गया है, लेकिन काउंसिल में पेंडिंग है, ठीक है, असेंबली ने देख लिया, काउंसिल में पेंडिंग है, लोकसभा डिसॉल्व हो गई, अ, सॉरी, अ, state legislature डिसॉल्व हो गई, विधानसभा डिसॉल्व हो गई, तो वो लैप्स हो जाएगा, ठीक है। अगर बिल पेंडिंग है काउंसिल में लेकिन असेंबली ने उसको पास नहीं किया है, तो वो लैप्स नहीं होगा।
ठीक है। अगर विधानसभा ने बिल को पास कर दिया है, ठीक है, यूनिकैमरल स्टेट है या फिर अगर बाई कैमरल है तो दोनों हाउसेज ने उसको पास कर दिया, लेकिन governor के एसेंट और प्रेसिडेंट के एसेंट के लिए वो पेंडिंग है तो वो लैप्स नहीं होगा। समझ रहे हैं? अगर बिल को पास कर दिया गया है और प्रेसिडेंट के रिकंसिडरेशन के लिए वो, अ, मतलब प्रेसिडेंट के पास गया और प्रेसिडेंट ने वापस उसको रिकंसिडरेशन के लिए बोला कि आप इसको रिकंसिडर करो, तब भी वो लैप्स नहीं होगा। ये चीज आप समझे? तो ये कंडीशन है कब लैप्स नहीं किया जाएगा। अब कुछ हम टर्मिनोलॉजीज देख लेते हैं। कोरम मतलब क्या? कोरम मतलब होता है कि शुरू करने के लिए, सेशन शुरू करने के लिए मिनिमम नंबर्स प्रेजेंट होने चाहिए ना। मान लीजिए सेशन शुरू हो गया, उसमें हर कोई एब्सेंट है, फायदा क्या? वन टेंथ होना चाहिए, जो सीटें हैं वो वन टेंथ। जैसे मान लीजिए अगर किसी स्टेट में सौ सीटें हैं, ठीक है, तो वन टेंथ क्या, कम से कम दस मेंबर होने चाहिए, ठीक है, ताकि सेशन को शुरू किया जा सके। तो ये कोरम है, one tenth of the total number of members of the house होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद वोटिंग, बिल्कुल हर मेंबर जो है वो वोट कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ मेंबर पे यहां पे हम देखते हैं दोस्तों कि रेजोल्यूशन को पास किया जाता है। वैसे तो बिल पे मेंबर, जो, जो बिल पास होता है उस पे तो वोटिंग होती ही होती है, ठीक है, वो तो उसमें कोई दो राय है ही नहीं है, मेजॉरिटी ऑफ द वोट से वो डिसाइड होता है, ठीक है। उसके बाद लैंग्वेज की बात करें तो यहां पे कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, आप जो स्टेट की लैंग्वेज है, ठीक है, या फिर हिंदी या फिर इंग्लिश, तीनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं। वर्नाक्युलर लैंग्वेज जैसे स्टेट की लैंग्वेज या फिर हिंदी या फिर इंग्लिश। उसके बाद मिनिस्टर्स और एडवोकेट जनरल ये प्रोसीडिंग्स का पार्ट हो सकते हैं, बट वोट नहीं कर सकते, ठीक है, तो ये चीज है। उसके बाद Legislative Procedure क्या है, अब हम बिल्स की बात करते हैं, ठीक है। अभी हमने सेशंस की टर्मिनोलॉजी, टर्मिनोलॉजीज देख ली, बेसिक्स ऑफ द सेशन। अब हम बिल्स की बात करते हैं। दो तरीके के बिल होते हैं, एक होता है ऑर्डिनरी बिल और एक होता है finance bill. Money bill finance bill के अंदर आ जाता है। पहले हम ऑर्डिनरी बिल की बात करते हैं। ऑर्डिनरी बिल किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस हो सकता है, ठीक है। अगर बाई कैमरल legislature है, अगर यूनी कैमरल है तो, तो जाहिर सी बात है वो विधानसभा में ही इंट्रोड्यूस होगा, लेकिन अगर बाई कैमरल है तो किसी भी हाउस में legislative council या फिर legislative assembly, विधानसभा या फिर विधान परिषद, किसी में भी इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। तीन स्टेजेस होती हैं, first reading, second reading, third reading. जब जब ये इंट्रोड्यूस होगा, जैसे विधानसभा में इंट्रोड्यूस होगा तो ये तीन स्टेजेस होंगी, विधान परिषद में इंट्रोड्यूस होगा तो भी ये तीन स्टेज होंगी। हर हाउस में ये तीन स्टेज को फॉलो करना ही पड़ता है, क्योंकि इसमें डिस्कशन भी होते हैं, बिल में क्या दिक्कत है, क्या चेंज करना है, वो सब चीजें इसमें डिस्कस होता है, बहस होती है बिल पे, समझ रहे हैं। अब जब जिस हाउस में बिल को ओरिजिनेट किया है, जहां से वो आया है, एक बार वहां से पास हुआ तो वो सेकेंड हाउस में जाता है, ठीक है, सेकेंड हाउस में जाता है। अब जब दोनों हाउस जो है वो एग्रीड हो जाते हैं ये बाई कैमरलिज्म की बात करो, यूनिकैमरल की बात करें तो, तो खाली विधानसभा ही है, विधानसभा के पास ताकत है, बिल विधानसभा में आएगा, विधानसभा के लोग पास कर देंगे। लेकिन अगर बाई कैमरलिज्म है तो विधानसभा और विधान परिषद, उसके पास ये, उसके बाद ये governor के पास जाएगा, ठीक है ना, governor उसको एसेंट देगा अपना, ठीक है। तो सेकेंड House में क्या होता है, देखिए विधानसभा ने बिल पास किया, ठीक है, Legislative assembly में पास किया और legislative council के पास गया, विधान परिषद के पास गया, ठीक है। विधान परिषद के पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो वो बिल को पास कर दे, ठीक है, या फिर सेकंड ऑप्शन क्या होता है, या बिल को पास कर सकता है, ठीक है, लेकिन अभी वो कह रहा है कि बिल में कुछ चेंजेस करो और वापस वो असेंबली को भेज दे कि आप ये चेंजेस करो, रिकंसिडर करो इस बिल को। तो ये तो बात हो गई पासिंग ऑफ बिल की। तीसरा ऑप्शन होता है या बिल को ऑल टुगेदर रिजेक्ट कर दे, ठीक है, और चौथा बिल पे कोई एक्शन ना ले, पेंडिंग। यही चार पॉसिबिलिटी है बिल के लिए। लेकिन यहां पे दोस्तों असेंबली के पास ज्यादा ताकत होती है। अगर बिल पेंडिंग है, बिल पास हो जाता है विदाउट अमेंडमेंट्स, मतलब वो रिकंसिडरेशन विदाउट अमेंडमेंट होता है, तो ऑटोमेटिकली बिल को पास कर दिया जाता है। समझ रहे हैं? तो ये चीज थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। governor का एसेंट दोनों House से पास हुआ, governor का एसेंट। अब governor के पास चार ऑप्शन होते हैं, या तो वो एसेंट दे दे, या फिर वो एसेंट ना दे, या फिर वो वापस House को भेज दे कि रिकंसिडर करो, या फिर वो प्रेसिडेंट के लिए इसको बचा के रख ले, ठीक है। अब अगर पहला ऑप्शन देखिए कि अगर उसने एसेंट दे दिया तो वो एक्ट हो जाएगा, जाहिर सी बात है, सिंपल सी बात है। अब उसके बाद दोस्तों क्या होता है कि देखिए ये सेकंड पॉइंट, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मान लीजिए कि governor जो है वो रिकंसिडरेशन, वो House को बोल रहा है कि आप बिल को रिकंसिडर करो। governor ने बिल को वापस भेज दिया, ठीक है, House ने रिकंसिडर कर लिया, governor के पास बिल वापस आया, ठीक है, कि हमने रिकंसिडर कर लिया, अब आप पास कर दो। तो governor को बिल पास करना ही पड़ता है, एसेंट देना ही होता है। बार बार थोड़ी ना आप House को भेजते रहोगे, एक बार आपने भेजा रिकंसिडर करो, दोबारा आएगा तो पास करो, फिर दोबारा भी आप भेज रहे हैं, फायदा नहीं है ना, एक बार में ही आप देख लोगे कि उसमें क्या चेंजेस करने हैं, ठीक है, तो आपको पास करना ही पड़ता है। चौथा पॉइंट है कि वो consideration of the president, president के लिए बचा के रख ले। तो प्रेसिडेंट के लिए बचा के रख ले ऑब्लिगेटरी नहीं है, लेकिन अगर प्रेसिडेंट के लिए वो बचा के रखता है तो प्रेसिडेंट भी वही करेगा, प्रेसिडेंट या तो पास कर देगा या फिर वो बोलेगा House को कि रिकंसिडर करो। अब House रिकंसिडर करके वापस प्रेसिडेंट के पास भेजेगा। याद रखिएगा जब प्रेसिडेंट वापस भेजता है House को तो House को छह महीने का वक्त दिया जाता है कि छह महीने के अंदर अंदर इस बिल को रिकंसिडर करके मेरे पास वापस भेजो। तो इस बिल को प्रेसिडेंट के पास वापस भेजा जाता है, प्रेसिडेंट पास कर देगा। दोबारा मतलब तो दो तीन बार ये प्रक्रिया नहीं होती, कहने का मतलब ये है एक ही बार यहां पे आप House को रिकंसिडरेशन के लिए भेजो, अमेंडमेंट करने कि नहीं करने हैं। जब दोबारा आपके पास बिल आएगा तब आपको पास करना पड़ेगा। अब दोस्तों मनी बिल की बात करते हैं। मनी बिल जैसे लोकसभा के पास मनी बिल के मामले में ज्यादा पावर है, वैसे ही विधानसभा के पास मनी बिल के मामले में ज्यादा पावर है। Legislative council में मनी बिल को इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सकता।
जब भी मनी बिल को विधानसभा में Legislative assembly में इंट्रोड्यूस किया जाएगा, prior recommendation of the governor, तो यानी कि governor जो है, governor मनी बिल को रिकंसिडरेशन के लिए नहीं भेज सकता। क्यों नहीं भेज सकता? अभी मैंने आपको बताया था कि ऑर्डिनरी बिल जब governor के पास जाएगा तो governor के पास एक ऑप्शन रहता है कि दोबारा House को भेज दे कि आप इसको रिकंसिडर करो, लेकिन मनी बिल तो पहले से ही governor रिकमेंड कर रहा है, तो जब ऑलरेडी आपने पढ़ लिया है, आप रिकमेंड कर रहे हो, उसके बाद थोड़ी ना आप दोबारा भेजोगे रिकमेंडेशन के लिए, रिकंसिडरेशन के लिए, समझ रहे हैं? तो ये चीज है। फिर उसके बाद Legislative assembly जो है वो मनी बिल को, मनी बिल पास कर देती है, legislative council के पास जाता है, इसको पास करना ही होता है। चौदह दिन का वक्त होता है legislative council के पास। Legislative council अगर Legislative assembly को चौदह दिन के अंदर नहीं रिकमेंडेशन देती है या कुछ भी नहीं करती है तो मनी बिल पास हो जाता है। मतलब यहां पे विधानसभा के पास मनी बिल के मामले में सबसे ज्यादा ताकत होती है। ये चीज आप समझे? गुड। ये लेक्चर था दोस्तों, आई होप आपको पसंद आया होगा। आपका रिवाइज भी हो रहा है, स्टेट और सेंटर के प्रोसीजर सेम ही है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.